Hi student, today I am going to discuss that class 12 physics topic is electric field due to electric dipole. Means our aim today our aim is find out the intensity of electric field due to dipole means electric dipole. तो आज में हम दो टॉपिक डिस्कस करेंगे। एक करेंगे एक्सियल पॉइंट पे ELECTRIC DIPOLE के एक्सियल पॉइंट पे ELECTRIC FIELD की इंटेंसिटी, और सेकंड पॉइंट होगा कि intensity at a equatorial point. अब हम बात करते हैं कि एक्सियल पॉइंट पे ELECTRIC FIELD की इंटेंसिटी कैसे डिफाइन की जाती है, उसकी वैल्यू कितनी होती है, फिर इन दोनों में रिलेशंस क्या होते हैं। तो बहुत आसान सा टॉपिक है, समझते हैं थोड़ा सा सब। अब आप जान रहे हो कि ELECTRIC DIPOLE होता क्या, ये तो बताने की रिक्वायरमेंट है नहीं। ये हमारा एक माइनस क्यू चार्ज है, पॉइंट चार्ज माइनस क्यू है, यहाँ पे एक प्लस क्यू पॉइंट चार्ज है। अब हम ये देख रहे हैं कि इस लाइन में, इस एक्सियल लाइन में एक कोई पॉइंट हमारा P है जहां पे हमको क्या निकालना है, ELECTRIC FIELD की वैल्यू निकालनी है। कहाँ पे, पॉइंट P पे हमको ELECTRIC FIELD की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अब हम देखते हैं, तो सबसे पहले आप क्या करो कि दिस इज द सेंटर, ये भी लेंथ एल है, ये भी लेंथ एल है। माइनस क्यू से इस पॉइंट P की डिस्टेंस क्या हो जाएगी, अब हम लोग सेंटर से इसकी डिस्टेंस ले लेते हैं, आर डिस्टेंस पे हमको ELECTRIC FIELD फाइंड आउट करना है। ध्यान समझना, इस सेंटर से, किसके सेंटर से, ELECTRIC DIPOLE के सेंटर से आर डिस्टेंस पे हमको ELECTRIC FIELD फाइंड आउट करनी है। तो इस माइनस क्यू वाले से कितने पे हो जाएगा, आर प्लस एल पे हो जाएगा। इस प्लस क्यू वाले चार्ज से कितने पे हो जाएगा, आर माइनस एल पे हो जाएगा। दोनों से ELECTRIC FIELD हम लोग लिख देते हैं, वेक्टर फॉर्म में लिख देते हैं। तो ई वन मान लेता हूँ माइनस क्यू से, ई टू मान लेता हूँ प्लस क्यू से। तो ई वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, के, के मीन्स वन अपॉन फोर पाई एप्सिलॉन नॉट। इसको सीधे मैं के लिखता हूँ, बाद में one upon four pi epsilon naught लिख दूंगा। तो के इंटू क्या हो जाएगी, चार्ज इंटू डिस्टेंस। डिस्टेंस क्या है, आर प्लस एल का होल स्क्वायर। यही होता है पॉइंट चार्ज से ELECTRIC FIELD कितना होता है, one upon four pi epsilon naught Q by R square. यही होता है ELECTRIC FIELD intensity due to a point charge Q. तो यहाँ पे ये भी पॉइंट चार्ज था, तो K into Q upon R plus L का होल स्क्वायर। अब देखो ELECTRIC FIELD की डायरेक्शन किधर होगी, माइनस क्यू की तरफ इसके लिए होगी, बट ये जो वेक्टर होगा और उसको हम किसमें लेंगे, माइनस। अगर हम लोग मान लें कि जो हमारा डाइपोल मोमेंट होता है उसके डायरेक्शन के अकॉर्डिंग हम लोग इसकी डायरेक्शन को सजेस्ट करेंगे, तो यहाँ पे जो ELECTRIC FIELD की डायरेक्शन होगी किधर होगी, इधर माइनस क्यू की तरफ होगी। तो इसको मैंने माइनस पी यूनिट वेक्टर से डिनोट कर दिया। ध्यान समझना, क्योंकि ये इस साइड में है, लेफ्ट साइड में, तो माइनस पी से। सेम ऐसे अगर हम लोग ई टू, ई टू लिख दें, वेक्टर फॉर्म में भी है, ई टू अगर लिखते हैं तो ई टू की वैल्यू भी हो जाएगी के क्यू अपान, लेकिन प्लस वाले चार्ज से ध्यान से समझना, ई टू मैंने माना था आर प्लस एल का होल स्क्वायर हो जाएगा, ये जो हमारा होगा सॉरी आर माइनस एल का होल स्क्वायर हो जाएगा, ये आर प्लस एल था, ये हमारा क्या हो जाएगा पी पॉजिटिव है। क्यों पॉजिटिव है, क्योंकि पॉजिटिव से ELECTRIC FIELD बाहर की तरफ निकलती है, तो हमारा पॉजिटिव हो गया, ये आर माइनस एल है, ध्यान से देखना। अब दोनों से ELECTRIC FIELD हमको निकालनी है, total ELECTRIC FIELD E equal to क्या होगा, वेक्टर सम ले लेंगे E one plus E two. अगर इसको हम लोग सॉल्व कर दें तो के हमारा क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा। के क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा, तो हमने के को कॉमन कर लिया, क्यू भी कॉमन हो जाएगा। अब बचेगा क्या यहाँ पे, एक यहाँ पे हमारा माइनस पी है, प्लस पी है, तो पी भी हमारा यहाँ पे कॉमन हो जाएगा।
पी को मैं यहाँ पे कॉमन ले लेता हूँ। अब देखो ये माइनस इसके साथ आ जाएगा, ई वन के साथ, ई टू के साथ प्लस होगा, तो पहले ई टू लिख लेता हूँ। तो Q upon R minus L का होल स्क्वायर, ये माइनस हो जाएगा Q upon R plus L whole square. इसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे। जब सॉल्व करेंगे तो ई की जो वैल्यू होगी वो हो जाएगी के क्यू। अब ध्यान समझना, यहाँ पे R minus L, R plus L है, तो R plus L, R minus L minus वाले टर्म्स माइनस में होंगे। यहाँ जो माइनस टू आर एल हो जाएगा वो किसमें हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। इसको आप सॉल्व कर लेना। सॉल्व करोगे तो आएगा four R L upon R square minus L square whole square. और ये क्या हो जाएगा, पी यूनिट वेक्टर पी हो जाएगा। तो जो ई की वेक्टर ई की हमारी वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी के क्यू। तो के की वैल्यू मैं लिख लेता हूँ one upon four pi epsilon naught, Q हमारा क्यू होगा। अब टू आर एल, यहाँ पे टू आर एल है तो इसको मैं फोर आर एल है तो इसको भी छोड़ देता हूँ यहाँ पे। तो ये, ये देखो ध्यान से, R square minus L square whole square into four R L, ये हो जाएगा वेक्टर पी। अब यहाँ पे एजम्पशन हम लोग लेते हैं कि देख भी रहे हो कि जो हमारा एल है ना यहाँ पे, ये बहुत स्मॉल होता है, तो आर के कंपेयर में एल को निग्लेजिबल मानने जा रहे हैं। तो ये हम ले लेंगे L is very very less than R, this implies that L square also less than R square, L be negligible, negligible compare to, compare to R, means L square be negligible compare to R square. L square को निग्लेजिबल मान लेते हैं। तो जो ई की वैल्यू हो जाएगी वेक्टर वो कितनी होगी, one upon four pi epsilon naught Q upon, ये जब निग्लेजिबल करोगे तो गायब हो जाएगा, are to the power क्या हो जाएगा फोर, यहाँ पे क्या था फोर आर एल, ये वेक्टर पी हो जाएगा, एक आर से एक आर हमारा क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे बचेगा E equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R cube, ये हो जाएगा एक आर से एक आर कैंसिल हो गया तो आर क्यूब होगा, ये हो जाएगा फोर एल और पी हो जाएगा। अब देखो टू एल क्यू को हम लोग क्या बोलते हैं, पी बोलते हैं। कौन सा पी, ELECTRIC DIPOLE moment, unit vector. ध्यान से देखना, ये कोई पी नहीं, इसकी मैग्नीट्यूड क्या है वन है, ये नहीं पी से कंफ्यूजन नहीं होना, यूनिट वेक्टर है। पी क्या है कैप, यूनिट वेक्टर याद रखना है। तो जो हमारी ई की वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी one upon four pi epsilon naught, ये हम ले लिख लिए two Q L upon R cube into two into P. इस पी की डायरेक्शन किधर है, बाहर की तरफ है। हम लोग जानते हैं कि माइनस से प्लस की तरफ किसकी डायरेक्शन होती है, ELECTRIC DIPOLE मोमेंट की होती है। सेम वे में हम लोग यहाँ लिख सकते हैं जो ई की वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी one upon four pi epsilon naught two P upon R cube, जहाँ पी क्या होगा वेक्टर क्वांटिटी हो गई। अब ये हमारा रिलेशन था एक्सियल के लिए, तो यहाँ पे मैंने लिख लिया एक्सियल पॉइंट। एक्सियल पॉइंट में ELECTRIC FIELD की हमारी ये वैल्यू होती है। अब हम बात करेंगे इक्वेटोरियल पॉइंट में। तो इक्वेटोरियल पॉइंट के लिए मैं आपको यहाँ समझा देता हूँ इक्वेटोरियल पॉइंट में हम लोग कैसे समझेंगे, देखते हैं।
अब ध्यान से समझो, एक डायग्राम मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये जो डायग्राम है यहाँ आपको दिख रहा होगा electric field due to equatorial point. अब यहाँ पे देखो, ये माइनस क्यू चार्ज है, ये हमारा प्लस क्यू चार्ज है। अब हमको क्या करना है, माइनस क्यू जो हमारा चार्ज है, ध्यान समझना है, जो माइनस क्यू चार्ज होगा ये क्या करेगा, ELECTRIC FIELD को अपने तरफ ऐसे अट्रैक्ट किया हुआ है, तो ये ELECTRIC FIELD की डायरेक्शन होगी। प्लस क्यू चार्ज, अगर यहाँ पे हमको ELECTRIC FIELD निकालना है जो कि आर डिस्टेंस पे, कहाँ से आर डिस्टेंस पे, सेंटर से आर डिस्टेंस पे है, कहाँ से है, सेंटर पे आर डिस्टेंस है। थोड़ा सा इसको हम लोग एक बार कॉपी पे समझ लेते हैं पहले ये क्या है एक्चुअली, देखते हैं ये है क्या, समझाता हूं मैं आपको। डायग्राम समझ लेंगे, हमारा सोल्यूशन आप ऑटोमेटिक आ जाने वाला है, ध्यान से देखना है। डायग्राम क्या है, आपको क्या करना है कि ELECTRIC FIELD फाइंड आउट करना है, कहाँ पे, इक्वेटोरियल पॉइंट पे। तो सबसे पहले आप एक माइनस क्यू चार्ज ले लो, यहाँ पे क्या आ गया, प्लस क्यू चार्ज, मीन्स एक डाइपोल हो गया। इस डाइपोल का ये हमारा क्या होगा, सेंटर एल ए बी होगा, एल ए बी होगा। यहाँ पे इससे सेंटर में, इसके मिड पॉइंट में आर डिस्टेंस पे हमको ELECTRIC FIELD की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो जब यहाँ से फाइंड आउट करनी है तो देख रहे हो ये माइनस क्यू चार्ज की तरफ ELECTRIC FIELD होगा, इधर हो जाएगा ई वन की वैल्यू, जो ई टू होगा वो बाहर की तरफ ऐसे होता है, ई टू हमारा ये हो गया। अब ध्यान से देखना है क्या, ये एल है, ये आर है, तो ये जो वैल्यू होगी वो क्या हो जाएगी, R square plus L square. और ये भी जो वैल्यू होगी वो भी क्या हो जाएगी, R square plus L square. एक ट्रायंगल का फॉर्मेशन हो गया। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि एक ट्रायंगल का फॉर्मेशन, इसको हटा दो, एक ट्रायंगल बना जिसकी डायगोनल क्या है, R square plus L square है, एक साइड हमारा एल हो गया, ये राइट एंगल ट्रायंगल हो गया जिसकी एक साइड क्या हो गई, आर हो गई। दो हमारे राइट एंगल ट्रायंगल के फॉर्मेशन हो गए। अब देखो एक वेक्टर है इधर, याद रखना है, ई वन इधर है और ई टू की डायरेक्शन इधर है। अब हम क्या करने जा रहे हैं कि इस एंगल को मैं मानने जा रहा हूँ थीटा। कितना एंगल मानने जा रहा हूँ, थीटा। एक लाइन यहाँ पैरेलल आप लाइन ड्रा कर दो, एक पैरेलल लाइन हमने ड्रा कर दिया, तो ये भी एंगल क्या होगा, थीटा, ये भी एंगल क्या होगा, थीटा ही होगा। क्यों, ये एंगल थीटा, तो हम लोग देखेंगे कि ये भी हमारे एंगल लाइन पैरेलल ड्रा किए ना, तो ये भी थीटा, ये भी थीटा हमारा निकल गया। ये बताओ कि जो ई टू होगा, अब इसके दो कंपोनेंट निकलने वाले, एक इस डायरेक्शन में, एक इस डायरेक्शन में। वैसे ई वन का एक कंपोनेंट इस डायरेक्शन में, एक कंपोनेंट इस डायरेक्शन में। अब ध्यान समझ लो, अब ये जो हम मैं बता रहा हूँ, ये जो हमारा ई टू है, इधर क्या है, ई वन है, ये हमने पैरेलल लाइन ड्रॉ कर दिया, ये एंगल क्या है, थीटा, ये भी एंगल क्या है, थीटा है। अब हम ये देख रहे हैं कि इसको कैसे अब सॉल्व किया जाए। तो ई टू है, ये क्या है, ई वन है। अब ध्यान समझो, तो ई टू का एक कंपोनेंट इधर हो जाएगा, जिधर एंगल नहीं होता वो साइन थीटा, तो ये हो जाएगा ई टू साइन थीटा। इस डायरेक्शन में क्या हो जाएगा, E two cos theta. Same वैसे ई वन का एक कंपोनेंट इधर हो जाएगा, ई वन sine theta, इस डायरेक्शन में हो जाएगा ई वन कॉस थीटा। अब देखो जो अब दोनों सेम चार्ज थे, यहाँ ई वन और ई टू की वैल्यू सेम है, बस डायरेक्शन अलग अलग है। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि E two sine theta, E one sine theta दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, क्योंकि दोनों सेम चार्ज की ELECTRIC FIELD है। अब एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में है तो दोनों एक दूसरे को कैंसिल करेंगे। और ई टू हमारा दो पार्ट में डिवाइड हो गया, इसका अब इसका कोई मतलब नहीं रहा, एक इधर चला गया पार्ट, एक हमारा इस डायरेक्शन में आ गया। E two cos theta, E two sine theta दोनों क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे, ये दोनों पार्ट कैंसिल हो जाएंगे। जो टोटल ELECTRIC FIELD होगी यहाँ पे ई जो होगा वो दो से ELECTRIC FIELD होगा, वो हो जाएगा E one cos theta plus E two cos theta. अब क्या करना है, ई वन ई टू तो दोनों सेम है, क्योंकि दोनों प्लस क्यू चार्ज और माइनस क्यू चार्ज से बस डिफरेंस क्या है, एक प्लस से एक माइनस के, मैग्नीट्यूड दोनों की सेम होगी। अब हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि दोनों की वैल्यू को हम लोग लिख लेते हैं, तो ये हो जाएगा, यहाँ अगर देखा जाए तो टू ई कॉस थीटा हो जाएगी, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू ई कॉस थीटा। अब थोड़ा सा समझते हैं, E one equal to E two मैंने ले लिया यहाँ पे, ई वन इक्वल टू क्या हो गया, ई टू हो गया, टू ई कॉस थीटा हो गया। अब इसको सॉल्व कर दो तो जो टोटल ई की वैल्यू हो जाएगी वो हम देखेंगे तो ये हो जाएगा टू ई की वैल्यू अब कितनी है यहाँ पे, ई की वैल्यू अब याद रखो जो ई की वैल्यू है ना, मतलब ई वन की या ई टू किसी की एक वैल्यू को मैंने ई की वैल्यू मान लिया, तो ये कितना हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q upon R square. तो क्यू तो क्यू है, लेकिन आर के जगह पे ये लेंथ हम लोग लेंगे, कौन सा, under root R square plus L square, तो उसका स्क्वायर करेंगे तो simple R square plus L square हो जाएगा। कॉस थीटा की वैल्यू यहां से निकाल लो, कॉस थीटा इक्वल टू क्या होता है, बेस अपान हाइपोटेनस, तो बेस कितना है एल, हाइपोटेनस है R square plus L square, तो ये हो जाएगा L upon under root R square plus L square. ये हमारा ELECTRIC FIELD हो गया। तो जो ई की वैल्यू हो जाएगी हो जाएगी two one upon four pi epsilon naught, ये हो जाएगा Q L upon R square plus L square to the power three by two, यहाँ पावर वन है, यहाँ पावर वन बाई टू है, तो ये हो गया थ्री बाई टू। अब देखते हैं तो जो ई की वैल्यू हो जाएगी, अब देखो टू क्यू एल ए क्या हो जाएगा P four pi epsilon naught, ये देखो one upon R square plus L square three by two. अब यहाँ से क्या करना है आपको सॉल्व करना है R square L square three by two से। तो यहाँ पे हम देखेंगे फिर वही कंडीशन लेनी है कि L square is negligible compare to R square. जब निग्लेजिबल होगा तो यहाँ वैल्यू हम लोग देख लेते हैं, कैंसिल आउट हो गया तो ई की वैल्यू हो जाएगी one upon four pi epsilon naught, ये हो जाएगा पी। अब देखो आर स्क्वायर बचेगा, स्क्वायर पे थ्री बाई टू है, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, आर क्यूब हो जाएगा। वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो ई वेक्टर इक्वल टू हो जाएगा one upon four pi epsilon naught P vector upon R cube. ये हो गया हमारा दूसरा क्वेश्चन। वो इक्वेटोरियल पॉइंट में हो गया। दोनों के बीच में चाहो तो रिलेशन भी निकाल सकते हो कि जो वहां पे था ये पी अपान आर क्यू आया हुआ है और यहाँ पे हमने देखिए two P upon R Q आया। ध्यान से देखो तो एक्सियल और इक्वेटोरियल में जो रिलेशन होता है तो E axial is equal to होता है two into E equatorial point. Equatorial equatorial का मतलब क्या हुआ कि एक्सिस से बाहर कहीं भी ELECTRIC FIELD निकालना, लेकिन अपने सुविधा के लिए हमने क्या किया, मिड पॉइंट से ELECTRIC FIELD की वैल्यू को फाइंड आउट किया है। इस डेरिवेशन को आप तैयार कर लेंगे, फिर अगले वीडियो में हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.